गुदि इमिंग स्टुडेंस आज हम पढ़ेंगे अक्सरसाइज नंबर 8.5 जिसमें क्या पढ़ना है हमें Absolute, Maximum और Absolute, Minimum, Value Absolute, Maximum और Absolute, Minimum इससे पर लिख्या पढ़ा था Increasing, Decreasing पढ़ चुके और Local, Maximum, Local, Minimum पढ़ चुके आज पढ़ेंगे Absolute, Maximum, Absolute, Minimum बिल्कुल इजी कोई इसमें मो नहीं है कि Absolute, Maximum, Absolute, Minimum विल्लो निकाल लिए हमें क्या निकाल लिए हमें यह हमारा कोई function है यह कोई function है ठीक है इस परकार का हमारा कोई function है अब आप देखेंगे कि यहां भी हमारा function maximum है इस point पे भी function maximum है इस पे भी maximum है बस इता हो मैं और तीनों point पे function क्या है maximum है A के उपर भी maximum B पे भी और at point C पे भी maximum है लेकिन तीनों में से जो सबसे आधिक है तीनों में से जो function इन point पे जो function अपनी सबसे ज़्यादा value देगा यहां भी minimum है यहां भी minimum है यहां भी minimum है इन में से जो सर से कम है सर से जो कम होगा वो होगा absolute minimum value यह तो था function ठीक है absolute maximum क्या होता है absolute minimum value क्या होती है अच्छा करेंगे कैसे, same method बताये था, increasing, decreasing का, local maximum, local minimum का, और absolute maximum, absolute minimum का, तिनों का, same method, critical point तक, कहा तक है, critical point तक, जैसे, for example, मैं equation भी ले लेता हूँ, और example भी लेता हूँ, अच्छा का, फेस्ट का, फेस्ट की लेखो, f of x is equal to x square minus 3x, in the interval, on the interval 0 से 2, इस interval में, ठीक है न, 0 से 2 वाले interval में, तो सबसे पहले मैंने बताया, सभी का, same method है, इसका जागरे ले, एक पार differentiation करेंगे भी, तो यह होजेरा, 2x minus 3, और पिर क्या निकालेंगे, critical points निकालेंगे, एसे निकालते हैं भी, f dash x is equal to 0, तो तो तीस इमकाई is, 2x minus 3 is equal to 0, x की वेलू क्या आगे, यहाँ से 3 by 2, 1.5, आप मुझे बताओ, क्या है इनके बीच में आता है, यह आता है, तो x की वेलू क्या होगी, एक तो interval दिया है, 0, एक वेलू बीच में आगे, 3 by 2, और 1, 2, दो तो वेलू यह होगी, interval की, और एक वेलू यह आगे है, तो कितनी वेलू होगी, total 3 वेलू, ठीक है, अब इसके आगे हमें कुछ नहीं बताओ, कि function maximum है या minimum है, कुछ नहीं बताओ, ठीक है, यह तीनों value, value कोन देता है, value कोन देता है, value देता है, हमारा function, कोन देता है, function, इसमें put कर दो, आप यह तीनों value, एक फोग 0 कोट करो, ठीक है, तो 0 रखेंगे, तो मैं 0 का सके, minus 3 into 0, 0 हो गया, next, can I pop 3 by 2 रखो, 3 by 2 रखो, यह हो जाएगा, पर 3 by 2 का हो रखो, यह हो जाएगा, 3 by 2 का हो जाएगा, minus 3 into 3 by 2, तो यह हो जाएगा, 9 by 4, और minus 9 by 2, ठीक है, ठीक है, अच्छा, फिर एक value होना, इसी 2, f of 2, function में 2 रखो, तो 2 का सके, minus 3 into 2, तो 2 का सके 4, और minus 6, that is equal to minus 2, अब मुझे यह बत रहिए, इन में से 0, minus 2.2 और minus 2 में, सबसे कम value कॉन सी है, सबसे कम value कॉन सी है, सबसे कम, minus 2.2, 2, सबसे ज्यादा 0, तो 0 के उपना, मारा पूंसर क्या है, maximum, यह value क्या है, maximum, absolutely maximum, absolutely maximum, क्या है की बत रहिए, 0, at x is equal to 0, और यह क्या है, सबसे कम है, इनों में से, 0, minus 2.2 और minus 2.2 में, सबसे कम क्या है, minus 2.2, तो यह है, absolutely minimum, minimum, value, at x is equal to 3 by 2, यह यह question था हमारा, ठीक है, critical points तक तो सभी बच्छों को आता है, वो values निकालके, 2 interval की, और कुछ critical points आएंगे, 1 आओ, 2 आओ, 3 आओ, सभी को function में put कर देंगे, जो value सबसे ज़्यादा होगी, that value is absolute maximum, जो सबसे कम होगी, that value is absolute minimum, क्या है ना, और देखाई question, तो बिल्कुल simple है, absolute maximum, और absolute minimum, value निकालना है, हमें, इसी का थाड़ पार्ट और देखो, उससे नमर वन का ही, थाड़ पार्ट, यह है बई, 2x2, माइनस का 15x2, पलस का 3, 6x, पलस का 1, और यह दा interval, 1, 2, 5, यह interval, ठीक है, तो सबसे पहले क्या आँएंगे, यह दो भी critical points निका लेगी, f-x, cg, let's do we find out, critical points, तो यह होजेगा, 3, 2, 6x2, माइनस का 15x2, 30x, और फ्लस का 36, और यह 0, ठीक है, 6 के आजेगा, भई, common x2, माइनस का 5x, पलस का 6, ठीक है, और 6 into, इसके फैटरा आजेएंगे, x-2, और x-3, यह आगया हमारा at-x, अब critical points के लिए इसको, critical points के लिए इसको बराबर 0 लिखते है, at-x is equal to 0, तो this implies भी यह तो 0 होगा नहीं, यह 0 होगा तो x के मेलो 2 आगी, और यह 0 होगा तो x के मेलो 3 आगी, अब बता 1 और 5 हमारा interval है, x-1 और 5, उसके बीच में 2 भी आता है, आता है न 2, और क्या आता है, 3 भी आता है, अब कितने वेलो होगे हमारे पास 4 वेलो होगे, 1, 2, 3, 5, यह 4 वेलो हम किसमें पूट करेंगे, यहां पूट करेंगे, f1 लिखेंगे, वन के उपर क्या आएगा भई, 2, माइनस का 15, प्लस का 36, x के जिगावन निखेंगे नहीं, प्लस का 1, तो यह होगे हमें, कितना पसी आता है यह होगे, 15 प्लस का, और 2 की 1, और 3, 24, फिर आपको 2 रखो, 2 के उपर निका लो भी, 2 का पाउड 3, 8, 8 तुजा 16, माइनस 2 तुजा 4, को 15 से करेंगे तो 15, 7, और प्लस का 72, और प्लस का 1, तो 12 और 16, 22, 29 प्लस का लो भी, ठीक है, ऐसे ही, फिर 3 पे लो भी, 3 पे लो भी कालेंगे, तो 3 की पाउड 3, 27, 2 से मुल्टिपिलाए करेंगे, 54, 3 तुर 3 जा 9, 9, 9 को 15 स और बही, 108, 3 से X को तेन लखेंगे, तो प्लस का 1, या आगया बही, आइस, माइनस का, ठीक है, प्लस का और 28, या और 28, और एफो 5 पे रखो, 5 तुपर खेंगे, तो बही, 125 तुजा 250, माइनस 25, 25 को 15 से करेंगे, तो 250 और 125, 375, और यहाँ 5 से बर्तिप्लाए करेंगे, तो 180, ठीक है, और प्लस का 1, इनको सिंट्रिफाइ करो, यह होगे बही, 250, तो यह होगा, 0, 3, और 2, 3, 4, ठीक है, यह 31 हो गया, इसमें से यह घटाई में 25, 35 जोड़ देंगे, तो यह 6 और 56 हो गया, ठीक है, अब मुझे बताओ, इन में सबसे ज्यादा वेलो कौन से है वेलो, 56, तो यह है हमारी absolute maximum value, कितना, 56 at x is equal to i, अच्छा, सबसे कम कौन से है, 28, 29, 24, यह सबसे कम है, that value is absolute minimum, absolute minimum value at x is equal to 1, बस यह कुशन था, absolute maximum और absolute minimum value निकालना बहुत आसान है, एक पार critical points निकालकर, जो point बनते है, सारी की सारी किस में put कर दो, function में put कर दो, और function में put करेंगे, तो जो सबसे ज्यादा value आईगी, that value is absolute maximum, जो सबसे कम आईगी, that value is absolutely minimum, question number 2 का 6th part और देजिए, एक सवाल, f of x is equal to x square into root 1 plus x, और in the interval minus 1 से और 1 by 2 बही, ठीक है न, तो रखो, सबसे पहले क्या करेंगे इसका, differentiation, at s x कीजिए, कीजिए भई, fast and second से differentiation करो, fast as it is, second का differentiation 1 by 2, root 1 plus x, plus second as it is, 1 plus x, और fast का differentiation 2x, यहां क्या आएगा भी, 2 root 1 plus x LCM आजाएगा, यहां x square बजेगा, plus, इसके निचे तो 1 है, तो इसको इससे multiply होगा, तो 2, 2, 4 x into, और यह square root आजाएगा, इससे multiply होगा, तो 1 plus x, यहां गया हमाने पास, ठीक अबे, तो क्या है, x square plus 4 x square, और 1 x square, 5 x square, plus 4 x, upon, 2 root 1 plus x, यहां गया, f dash x, अब क्या रते हैं critical points, equal to क्या लिते हैं, f dash x square, 0, 0 लिखेंगे जिए साया portion 0, यह, i x square plus 4 x is equal to 0, x, को मना आजे लेगा, i x plus 4, that is equal to 0, either x 0 होगा, और, यह 0 होगा, तो x के विल नो, minus 4 upon 5, ठीक है, लाट बग माइनस का, 0.8, अच्छा, we will look at, minus 1 से, minus 1 से, और 1 by 2, इसके बीच में, भई, minus का, 0.8 आता है, आता है, minus का, 4 by 5, आता है, बिल्पुल सहीए, 0 भी आता है, 0 भी आता है, यह x के कितने value होगी, 4 value होगी, minus 1, 0, minus का, 4 by 5, और 1 by 2, यह 4 value, भई, कहां उठ करेंगी हम, अपने function में बूठ करेंगी, जो value सबसे ज़्यादा आएगी, that value is absolute maximum, जो सबसे कब आएगी, that value is absolute minimum, हो जाएगा न, ऐसे ही, एकना मैंटिक फंक्शन स्टेशन से एक दो, फिर आपकी exercise, absolute maximum, absolute minimum, सबसे हीजी है, कहीं को पूछ भी देते हैं, जैसे में देखो, ठीका, 4th part, और एक सीबीसी 2050 में पूछ लिया, और पिल्कुल इची है, क्या है जीरो से पाइग, ये हिकमल है, ठीक है न, absolute maximum और absolute minimum value, मैं थाड़ है कि ये critical point का, ठीक है, address x करो, 2sin x, और फिर भी sin x का करेंगी, तो power का हुआ है, 2sin x, sin x का cos x, minus cos का भी minus sin, तो minus minus plus sin, दोनों पिसे क्या को पूछ एगा भी, sin x, क्या बज़ेगा, 2 cos x और plus का 1, अब क्या निक अब करेंगे, critical points, equal to 0 लिखके ना है, either sin x 0, or, और क्या होगा भी, ये 0, 2 cos x, plus 1 is equal to 0, sin x 0 होगा, तो x क्या है या, 0 पे भी जी होता है, और pi पे भी होता है, 0 और pi दोनों आ चुकी है, ये तो आ चुकी है, ठीक है, तो पाहिप होगा, वो interval से क्या होगा, भार होगा, तो ये तो आ चुकी है, ठीक है, ये देखो, यहाँ से मिचलेगी, वेड़ो हमारे, 1 को इदर ला होगी, 2 cos x is equal to minus 1, और ये 2 कहां जाएगा, इसके denominator में, अब cos x बनापर minus 1 by 2, तो क्या बता है था, आप x is equal to क्या होगा, cos इदर आएगा, तो कैसा हो जाएगा, negative हो जाएगा, आपक minus 1 by 2, और इसकी principle value निकाले जाएगा, आपने 2.2 exercise में, निकाली थी न, 2.1 में, क्या निकाली थी principle value of cos inverse minus 1 by 2, जब cos inverse negative आता है, तो pi से घरता है वेड़ो, तो pi minus, आपको याद होगा, 1 by 2 जा होगी, pi by 3, तो इसकी value आएगा, 2 pi by 3, याद आया, 2 pi by 3, तो वेड़ो आगे, pi by 3, 120, अभी, 120 आता है न, 0, 7, 80 इसकी बीच में, 2 pi by 3 and pi, ये तीन value आगे, x के, ये तो जानता होगी, 2.1 exercise में, आपने पढ़ा था, पर cos इदर आएगी, तो इनोर सोजेगा, cos inverse minus 1 by 2, इसकी principle value निकालेगी, पर cos negative है, cos की value 1 by 2 किस पर होती है, pi by 3 पे negative है, तो उसको pi से minus करत ठीक है, ये आगे, इनोर में, लोग आप यहाँ put करो, f of 0 put करो, f of 0 करेंगे, तो sin square 0 minus cos 0, sin square 0 होता है, cos 0, 1 होता है, so that is equal to minus 1, ठीक है, फिर f of 2 pi by 3 करो, 2 pi by 3, ये होगे, sin square 2 pi by 3 minus cos 2 pi by 3, ठीक है, sin 2 pi by 3 के value में, तो उसको स्केर कर दो, sin 2 pi by 3 जानके हो न, sin 120, sin 120 को रिखेंगे, sin, 2 pi by 3 है, ये, तब हो, कुछ सब जो इसको, और कुछ नी समझे न, sin 2 pi by 3, pi by 3, 60, 62 जा 120, 120 को रिखेंगे, 180 minus 60, 180 minus 60, 120, और sin 180 minus theta, second quadrant, sin theta, तो sin 60, और sin 60 होता है, वे रूट 3 by 2, क्या आगा, वे रूट 3 by 2, और इसका क्या आगरेंगे, whole scale, sin square है, sin square है, तो क्या होगा, whole scale, और minus, इसका तो आपको पता है, ये, post 2 pi by 3, अभी कर रहे थे, post 2 pi by 3 क्या हो जाएगा, minus का 1 pi 2 हो जाएगा, तो minus 1 by 2, तो minus minus plus 1 by 2 हो जाएगा, तो यह होगा, 3 by 4 plus 1 by 2, और इसका जाएगा, 3 plus 2, pi by 4, ठीक है, ये बिलो आगी, साइक है, अच्छा, थड़ भी, f हो, pi तुक पत, sin pi 0 होता है, ये, 0 लिखोंगे, तो 0 बास square 0, minus post pi, और post pi क्या होता है, minus 1, तो minus minus plus 1, थीटर, ये 1 आगी, अब बता हो, मुझे सबसे, ज़्यादा मेलो कौन सी है, ये रहे भई, 1 point something है न, तो ये है absolute maximum value, और ये है, सबसे कम, absolute minimum value, तो इस परकार के QC exercise mark पढ़ेंगे, absolute maximum और absolute minimum,